कि नमस्कार दोस्तों कि मैं अब सभी का स्वागत करता हूं कि यह वीडियो बनाने में थोड़ा देर ही हो रही है अधर कि कल ही मैंने इसका नोटिफिकेशन दिया था कि यह वीडियो जो है बस चंद घंटों में अफ्लोड हजाएगी मैंने वीडियो बनाया था लेकिन उसमें थोड़ा सा अइरार आ गया था उसमें वह यह था कि मैंने माईक जो है connect किया हुआ था और दिख भी रहा था कि हमाई connect है लेकिन जब मैंने वीडियो complete किया और उसको प्ले किया तो उसमें जो हमारी वाइस थी वो record नहीं हुथी only video record हुआ था ठीक है तो आज हम फिर से उसको record करने जा रहे हैं तो यह जो video बनाने जा रहे हैं यह मुख्यता उस पर बेस्ट है इसका नाम है पुस्प की संदचना पुस्प की संदचना यह फिर बोल सकते हैं इस ट्रक्चरा फुलावर यह बोल सकते हैं पुस्प के भाग हम कहीं भी पुस्प देखते हैं देखने में अच्छा लगता है तो उसको तोड़ लेते हैं ठीक है लेकिन कभी यह जानने की कोशिस नहीं करते कि उसमें कौन-कौन से भाग होते हैं तो आज हम आप लोगों को यह बताएंगे जिसके द ons जानेंगे कि पुस्प होता है उसमें कौन-कौन से भाग होते हैं और कौन से भाग क्या कारे होता है ठीक है तो नेक्टे इसमें हम यहां से स्टार्ट करते हैं कहां से यहां से सबसे पहले क्या हुआ है लिखा हुआ है वुस्प ब्रिं्थ जिसको बोलते हैं क्या हो को अ ऐसका है पेडिकल ठीक को थेडिए ये जो इसी को डंठल दिखा जाता है तो जिस शाधक है कि भागो होता है जिस से निकला रहता है विर्धा ढाना recе प्लस आसन मतलब की पुस्प का आसन अर्थात हम कह सकते हैं कि पुस्प का वह भाग जिस पे पूरा फूल क्या होता है बैठा रहता है उसको बोलते है पुसपासन इसको थैलमस कहते है ठीक अब इसे थोड़ा और आगे बढ़ते है तो क्या होता है बाय दल आपने देखा होगा जो फूल होता है जिसे गुलाब का फूल ले लिए गेंदा का फूल हुआ या फिर गुड़हल हुआ त तो हर एक के फूल में जब खिला रखता है उसके नीचे जोुए एक पती संस्तना होते ग्रीन कलरी Iraq कब न द करती जो अंदर जुद्वते उन弃 को सुरक्षा परदान करती इसी को बोलते हैं यह बयादल को बयायको ड़ाता है सेपल क्या सेपल अब चूंकि एक तो होता नहीं ये तो यह होता है अगर हम यह से औब इसमें बाहर से यह यहेगा हरे हरे का लगा जिसको बोलते हैं क्या सेपल तो बिभिन शेपलों का जो गोस्थ होता है उसी कोँ बोला जाता है बाइदल वन्ह फिर उसको कहा जाता है क्या कैलेक्स कहा जाता है मतलब अनेक बाय दर्व का समुग क्या कहलाता है कैलेक्स कहलाता है ठीक इसके बाद फिर इसका कार्य वही था कि जो आंतरी वाग होते हैं पुस्पके उनको सुरच्छा ब्रदान करना होता है कि देखें फिर आगे बढ़ते हैं फिर आता है क्या क्या दल उसको बोलते हैं क्या न genuine this को बोलते हैं पेटल के दल को या जाता है अटारं के एदस तो जो दल होता है जो मैरे पुस्पfit रंगीन होते हैं मैं रंग हुन की बात नहीiger रहा हूं रंगीन कह रहा करता है रंग भरने का कारे कौन करता है दल करता है अब चुकि यह रंगीन होता है तो जाहिर से बात है जो चीज कलरफूल होती है उसी के पीछे हर चीज आकरसित होती है तो यह क्या करते हैं यह जो कीट कीट पतंगा होते हैं उनको अपने तरफ आकरसित करने का कारे करते हैं तो जो पेटल होता है तो यहां फिर कह सकते हैं कई दलों के समूह को क्या कहा जाता है दल पुंज यह फिर को रोला ठिक यह देखिए यह देखिए बाहर की जो पंखुडी है यह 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 क्या है इसी को पेटल कहा जाता है या फिर कई पेटल का जो समूह होता है उसको कहा जाता है क्या उसको को रोला कहा जाता है अब उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो आता है क्या हमारा यह देखिए यह दिख रहा है न यह इसको बोलते हैं पुमंग पुमंग गोई तो पुरुस जननंग पूषे पुरुस पुमंग पुरुस जननंग तो इसमें मुखेता तीन भाग होते हैं, पहला क्या है, इसी को बोलते हैं यह यह रहा, पुतन्त यह पुंकेसर, ठीक, इसके थोड़ा आगे बढ़ोगी, ते आता है क्या, पराक कोस, फिर, इसके अंदर पराक कोस के अंदर क्या हो रहता है, पराक कोस होता है, कोस मतलब क्या कक्ष या घर, तो उ को जड़ होती है यह और जो अंडासय होता है जिसको और बोलते हैं और इसका है क्लार उर्थ पुतंतु क्ला जड़ होता हूं ज़दे से जुड़े होते हैं तो, कहां थे, पूंकेसर, पराकोस, पराक कर्ण, ठीक ये पूंकेसर की कुछ आंतरिक समझने, इसको देखिये, पूंकेसर, इसके अंदर देखिये, छोड़ und दाने भरे हुए न, इनको बोलते हैं, लुझा, द्हानी, और ये पूरा जो चमबर है इसको पराकोस गोलते हैं, और इसमें देखिए एक योजी होता है योजी इसको क्या करता है ये जो पराग कोसाता दो भागों विवगत रहता लेकिन ये योजी के दूबारा एक दूसरे से जुड़ा हुआ रहता है आप देखा होगा कि जो सरसों के खेट में हम लोग घुशते हैं तो हमारे के कपड़ ये हाथों पर एक यलो उलो कलर का छोटे-छोटे से पार्टिकल के रूप में लग जाता है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताए कि वो क्या होता है जो हम लोग के हाथों पर लगता है हाथों या कपड़ों पर लगता है वो क्या होता है ठीक अब इसके बाद फिर आग जैनल में तो देखिए इसमें जो नीचे यह इतना उभरा हुआ भाब है इसको बोलते हैं ओबरी ओबरी या फिर अंडास है ठीक फिर ओबरी के अंदर में क्या होता है ओविल या फिर जिसको बोलते हैं जिनको बोलते हैं कि तो हम गहां थे यह घ्योव थेया है। यो पूरा फंप का सबसे संस्टिव पार्ट होता है सबसे स्रचित भी होता है करकि सबसे अंडर में होता है न सबसे स्रचित होता है वर्तिकाँ को बोलता है style ठीक वर्तिकाँ से थोड़ा ओर ऊपर बढ़ेंगे तो यह आता है वर्तिकाँ का अग्र भाग जिसको को बोलते हैं वर्थिकागर ठीक है अ को है वर्थिकागर को कहा जाता है स्टिगमा इस्टिगमा ठीक है यहो गया इस्टिगमा थेग्वाऄ ठीक हाई जम कला d समझते हैं कि देखें पुस्प यह हो गया पुस्प के दो मुख्य जननंग एक क्या हो गया एक हो गया सहायक जननंग दूसरा प्रात्मिक जननंग अब सहायक जननंग में क्या हो गया दिख रहा है सहायक जननंग में बाह दल पुंज और दल पुंज और प्रात्मिक जननंग में पुमंग और जैंग ठीख मुख्य दो जननंग कौनसे सहायक जननंग और प्रात्मिक जननंग तो सहायक में दो भाग होता है थी पंच को बोलते है इंड़ोंक पुंच अब देखिए अब देखिए जो होता है उस सब्सक् surface नीचे का यह अंदर की कली घो होती है इसको सुरक्षा बरदान करना और इसमें को एकाई को इसको कई Ika तो ये इसमें तीन भाव होते हैं पहला क्या पुंककेसर या पुतंतु उसके बाद फिर क्या आता है पर अश्रत पार्ख कणकों अंदर 숨से नतकी को बोलते हैं क्या कर जायम या गाइन cód sparksin ऊपर टींगा क्या ऑवरी ओभो येडियों सेज्जंगे परागण की जो बिधियां यह तो नेक्स लेक्शर में बताएंगे कि परागण की कौन कौन से बिधियां परागण कैसे होता है लेकिन बस इसमें इसे बैसिक तरीके से जान लेते हैं यह जो है पराकोस है ठीक है इसके अंदर में क्या परागण भरे हुए है अब मालेजिए कोई कीट आके इस पर बैठता है या हवा चलती है तो क्या होगा इसमें जो परागण लगे हुए हैं यह क्या करेंगे यह उड़के या उनके पैरों में लगके कहा जाएंगे वर्तिक यह आपास में मेलकर सांसलेसित होते हैं और फिर किसका निर्मार करते हैं यह योगमनी का निर्मार करते है जिनको बोलते हैं जाइगोट तो यह बहूर्छ आप लोग स्की इसमारा लिजिए और comment करके बताईएगा कि ये lecture कैसा रहा और इसमें जो तुरुटिया हैं उनके बारे में आप जरूर बताईए अच्छा ही आप बताईए अना बताईए लेकिन जो कमिया आप उसको जरूर बताईए यूँकि जब तक आप कमिया नहीं बताएंगे तक हम इसमें खुझ से सुधार तो कर रहें लेकिन जब आप लोग बताएंगे तो क्या होता है कि हमें अपनी कमिया सुएम नहीं दिखाई देती हैं लेकिन जब कोई हमारी कमियों को कोई और बताता है तो जल्दी से सुधारी जा सकती है ठीक है थैंक्यू तो कमियों करके आप लोग ज़रूर बताएगा अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक कर दीजिएगा सेर भी करिएगा और ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करिए थैंक्यू